नमस्कार दोस्तों, Civil Engineering Support के एक बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर अभिषेक सिंह। दोस्तों, हर एक बीते दिन के साथ साथ जो हाउस कंस्ट्रक्शन का जो तरीका है वो बदलता जा रहा है। आज मैं आपको दिखाने वाला हूं दोस्तों, ये जो septic tank बनाया जा रहा है और इसका जो दोस्तों मेन होल दिया गया है, जो ढक्कन दिया गया है, वो बहुत इंटरेस्टिंग है दोस्तों। चलिए मैं आपको दिखाता हूं कि आखिरकार ये ढक्कन जो है वो किस प्रकार का है,
किस मटेरियल से बना हुआ है, साथ ही साथ दोस्तों इसमें खराब होने वाली चीज़ है, ऊपर से कैसा दिखता है, अंदर से कैसा दिखता है, कितने का मिला, मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़। और साथ ही साथ बहुत से लोग अपने पार्किंग में भी septic tank बनवाते हैं, तो क्या इस पे हमारी कार या फिर बाइक चढ़ गई तो क्या ये टूट जाएगा या फिर सही रहेगा, पूरी जानकारी दूंगा दोस्तों। नई चीज़ है, देखने में लुक काफ़ी अलग है, काफ़ी डिफरेंट है दोस्तों, इसलिए मैंने सोचा कि ये जानकारी आप तक पहुँचा दी जाए ताकि आप इसका जल्द से जल्द लाभ ले पाएँ और एक्स्ट्रा एज दोस्तों आप प्राप्त करें। क्योंकि मोहल्ले में कुछ आप अगर पहली बार करते हैं तो उसको देखने के लिए लोग भी आते हैं और साथ ही साथ दोस्तों आपको एक एक्स्ट्रा एज भी मिलता है। तो चलिए बात कर लेते हैं। सबसे पहले दोस्तों जब ढक्कन बनाना स्टार्ट किया गया तो ये जो कंक्रीट है इसी से एक स्लैब की ढलाई होती थी और साथ ही साथ दोस्तों जहां मेनहोल है उसके चारों तरफ एंगल फिट किए जाते थे और उस एंगल के सहारे दोस्तों उस पर कंक्रीट वाला जो स्लैब है उसको रखा जाता था। ये हो गई पुरानी ज़माने की बात। उसके बाद दोस्तों लोहे का गोल ढक्कन आपने अवश्य देखा होगा septic tank में, तो वो बनाया जाता था, लेकिन उसके साथ भी एक दिक्कत थी दोस्तों कि उसमें रस्ट यानी कि जंग लगने की समस्या होती थी, कुछ साल बाद उसमें भी प्रॉब्लम आने लगती थी। लेकिन दोस्तों आज मैं आपको जो फाइबर वाला मेनहोल का ढक्कन दिखाने वाला हूं, इस पे ना ही तो जंक दोस्तों अटैक कर सकता है और ना ही दोस्तों ये इतना कमजोर है कि आपके कार वगैरह चढ़ाने से ये टूट जाएगा। ठीक है, अंदर से भी मैं दिखाऊंगा तब आपको एक्चुअल में इसकी मजबूती का पता चलेगा। और इसकी कैपेसिटी की बात करते हैं तो ये वाली जो ढक्कन है दोस्तों अढ़ाई टन तक जो हमारा वेट है उसको बिल्कुल आसानी से झेल सकता है। मतलब कि एक एवरेज से भी थोड़ा ज़्यादा वेट का भी अगर आपके पास कार है तो इस ढक्कन को कुछ भी होने वाला नहीं है, मतलब कार से तो इसका कुछ भी नुकसान होने को नहीं है।
सबसे पहले बात कर लेते हैं कि आखिरकार ये जो ढक्कन है उसका डायमेंशन कितना है। डायमेंशन दोस्तों डेढ़ फीट बाई डेढ़ फीट का है। जैसा कि नॉर्मली दोस्तों हम स्लैब वाला भी ढक्कन बनाते थे तो इसी डायमेंशन का होता था। आप देख सकते हैं दो यहाँ पे ढक्कन लगाए हुए हैं। अब बात कर लेते हैं कि आखिरकार ये ढक्कन दोस्तों किस तरीके से ऑपरेशनल है, मतलब कि इसको किस तरीके से इस्तेमाल करना है। ढक्कन को खोलने के लिए आप देख सकते हैं दोस्तों बाकायदा इसमें एक लॉक लगाया गया है। ये लॉक देख सकते हैं दोस्तों, ये लॉक है कुछ इस तरीके से दोस्तों आपको खींच।
उसके बाद दोस्तों आप क्या कर सकते हैं कि इस लॉक के निकलने के बाद में ये देख सकते हैं यही लॉक था जो मैंने यहाँ से निकाला था। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपके लिए दोस्तों इस तरीके से पकड़ कर इसको खोलने का एक ऑप्शन होता है, ठीक है। ये जैसे ही दोस्तों खुलेगा आप देख सकते हैं कि हमारे septic tank के लिए जो ढक्कन लगाया गया था, ठीक है, वो बिल्कुल दोस्तों इस तरीके से खुल चुका है। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे चूंकि ये शटरिंग दोस्तों अभी नहीं खोला गया, आप देख सकते हैं कि यहाँ पे नीचे में शटरिंग दिख रहा है, ठीक है, ये शटरिंग है, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे आपको दिखा दूं मैं, ये देखिए ये शटरिंग है, ठीक है। जैसे ही दोस्तों शटरिंग खुल जाएगा, नीचे वाला एरिया पूरा क्लियर हो जाएगा दोस्तों। तो उस समय क्या होगा कि साफ सफाई के समय क्या होगा दोस्तों, यहीं से पाइप लगा करके दोस्तों वाटर को या फिर जो भी स्लज है उसको यहाँ से बाहर की तरफ निकाला जाएगा। तो इस तरीके से दोस्तों आप देख सकते हैं कि septic tank का ये मेन होल का जो ढक्कन है दोस्तों वो भी अब कितना दोस्तों फैंसी आने लगा है। और साथ ही साथ दोस्तों इसको लॉक करने के लिए आप देख सकते हैं, सबसे पहले इंस्टॉल करने के लिए सीख लीजिए। तो इसको इंस्टॉल करने के लिए जब आपकी यहाँ पे देख सकते हैं कि septic tank की जब ढक्कन की ढलाई होगी दोस्तों, उस समय आपको क्या करना है कि कुछ इस तरीके से ये वाला जो इसका फ्रेम है ना, ठीक है, बस इसको यहाँ पर ला करके बहुत सही तरीके से दोस्तों इधर से फेस मिला करके और ऊपर से फेस मिला करके दोस्तों बस इसको रख देना है और यहाँ पे दोस्तों फिक्स कर देना है, आप देख सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद आपको कुछ भी नहीं करने की ज़रूरत है दोस्तों, ये कंक्रीट के साथ में चिपक जाएगा दोस्तों और इस तरीके का शेप ले लेगा। और उसके बाद दोस्तों ये जो ढक्कन है इसको तो आप बाहर से भी इस तरीके से आप देख सकते हैं कि फिर से अगर लगाना हुआ तो देख सकते हैं यहाँ पे दो लॉक दिया हुआ है और वहाँ पे दोस्तों दो खांचे बने हुए हैं। तो उस चीज़ को दोस्तों यहाँ पे आपको इस तरीके से पहले अंदर की तरफ डालना है, ठीक है। और उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे इस तरीके से करने के बाद में इसको थोड़ा सा प्रेस करना है और ये अपने जगह पे चला जाएगा दोस्तों। फिर ये जो लॉक था इसको ये देख सकते हैं एक तरफ से पतला है दूसरी तरफ से मोटा है। पतले वाले को दोस्तों इस तरीके से डालने के बाद में इस तरीके से और इस तरीके से दोस्तों बस धक्का देना है, बस ये हमारा जो ढक्कन था ये लॉक हो चुका है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं इसके प्राइस की।
दोस्तों इस टाइप के जो आइटम होते हैं उसके फिक्स प्राइस तो नहीं होते हैं, हर दुकानदार पे वेरी करता है। लेकिन इस साइट के दोस्तों प्रॉपर बात की जाए तो यहाँ पे छः सौ दस रुपये प्रति पीस के हिसाब से दोस्तों ये manhole का ढक्कन लाया गया है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये कंप्लीट जानकारी आपको पसंद आई होगी और आप इसको यूटिलाइज करेंगे। तो हमें दीजिए इजाज़त, हमारे बड़े से यूट्यूब फैमिली में शामिल होना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मिलते हैं, एक लाइक देना मत भूलिएगा। धन्यवाद, नमस्कार दोस्तों।